हेलो माय डियर वंस, आज मैं इस video में बात करने वाली हूँ attachment और डिटैचमेंट के बारे में। आपने देखे होंगे ऐसे लोग जो कोई अपनी गाड़ी से बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, अगर गाड़ी को एक स्क्रैच भी आ गया ना तो उसका ऐसा दिल दुख जाता है कि जैसे किसी जीते जागते इंसान के ऊपर कुछ विपदा आ गई है। कोई अपने मोबाइल से बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, कोई अपनी वाइफ से बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, कोई मदर से बहुत ज़्यादा अटैच्ड है। मतलब नॉन लिविंग थिंग्स के साथ भी attachment बहुत ही ज़्यादा है, या फिर किसी पर्सन के लिए attachment इतना है कि ऑब्सेशन तक बन गया है। मतलब attachment होना अच्छी बात है, लेकिन अगर वो attachment इतना ज़्यादा है कि उसमें ज़रा सा भी कोई बदलाव आने पर, किसी भी तरीके से कोई नुकसान होने पर या उसकी संभावना के डर से भी आपका बुरा हाल हो जाता है, तो वो फिर आपके लिए एक ऐसा सरदर्द है जो हर समय आपके अंदर बना रहेगा। अब यहाँ पर समझते हैं कि ऐसा क्यों होता है। मतलब कोई इंसान इतना ज़्यादा ओवर अटैच्ड किसी भी पर्सन से या किसी भी चीज़ से कैसे हो जाता है और वो कैसे भूल जाता है कि जहाँ पर भी आप अटैच होने की कोशिश कर रहे हैं उससे कभी ना कभी किसी ना किसी रूप में डिटैचमेंट तो आएगा ही। Attachment करने में कोई बुराई नहीं है अगर आप इस ट्रुथ को भी जानते हो कि डिटैचमेंट भी उसी का ही एक इनविजिबल पार्ट है। तो बहुत डिटेल में समझते हैं। देखिए, जब भी कहीं पर आप अटैच हो जाते हैं, अटैच होने का क्या मतलब है? दो चीज़ों का आपस में जुड़ जाना। अब आप या आपका मोबाइल अटैच हो गए हैं, आप या आपका दोस्त अटैच हो गया है, आप या आपकी मदर अटैच हो गई है, मतलब किसी भी रिश्ते से आप अटैच हो गए हैं, किसी भी सामान से आप अटैच हो गए हैं, मतलब जुड़ गए हैं। आपने बेसिकली उस सामान को या उस इंसान को अपना मान लिया है, अपना अधिकार मान लिया है और आपने ये सोच लिया है कि बस अब ये मेरा है, अब मेरा है तो यानी कि इसको कुछ भी नहीं होना चाहिए, ये जो जैसा है वैसा ही बना रहे। जबकि आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि चेंज एक ऐसा ट्रुथ है जिसे होने से कोई रोक ही नहीं सकता। एक इंसान है जिससे आपको बहुत attachment हो गया, अब उसकी हरकतों में कोई ज़रा सा भी बदलाव आता है तो आपको बड़ी दिक्कत होती है, क्योंकि आपने उसे जिस रूप में अपनाया है, जिस रूप में आप अटैच हुए हैं, आप एक्चुअली उसमें बहुत ज़्यादा चेंज देखना ही नहीं चाहते। लेकिन जब जब भी कोई चेंज आएगा उस पर्सन में तो आपको इनसिक्योरिटी पैदा होगी।
और आपको एक फियर पैदा होगा कि कहीं आप उससे डिटैच ना हो जाए, और उस फियर की वजह से आपका ऑब्सेशन लगातार लगातार बढ़ता रहेगा उस पर्सन के लिए। इसी तरीके से आपके पास कोई सामान है, आपने नया कोई भी सामान खरीद के लेकर आए आप, तो उससे आपने Attachment की ये मेरा है, ऐसे ही ऐसे ही रहेगा। मैं जैसे फॉर एग्जांपल नई गाड़ी ही लाए तो बस ये गाड़ी न्यू ब्रांड ऐसी की ऐसी ही रहेगी, इस पर कुछ भी नहीं चेंज होगा। जबकि ऐसा नहीं है, वो रोड पर चलेगी तो स्क्रैच तो आएगा ही आएगा। हो सकता है आपसे बैक करते वक्त कुछ डैमेज हो जाए या किसी भी तरीके से कुछ और प्रॉब्लम आ जाए। इतना दुख होगा, इतना दुख होगा, बहुत ज़्यादा। क्यों? क्योंकि उस Attachment को आपने फील करते वक्त एक गलती जो है वो ये भी कर ली कि इसमें कभी कोई बदलाव नहीं आएगा, इसलिए आपको सफ़र करना पड़ता है। जो भी लोग इतना ओवर अटैच्ड किसी भी चीज़ से हो जाते हैं, किसी भी पर्सन से हो जाते हैं, उनको बहुत दुख होता है। मतलब वो कोई भी चेंज वो एक्सेप्ट ही नहीं कर पाते हैं, मतलब उन्हें बहुत परेशान होती है। लोग रोने लग जाते हैं इस चीज़ के लिए, बौखलाने लग जाते हैं, गुस्से से पागल हो जाते हैं, चीखने चिल्लाने लग जाते हैं और मतलब डैमेज करने लग जाते हैं और नॉर्मल इमोशन को बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ फील करते हैं। जहाँ जहाँ पर भी Attachment आएगा वो आपके दुख का कारण बनेगा। अब कुछ लोग ये सोचेंगे कि फिर क्या हम किसी चीज़ से Attachment ना करें तो फिर कैसे रहें, क्या रिश्तों से Attachment करना बुरा है या किसी चीज़ से अटैच होना बुरा है? देखिए, Attachment पूरी तरीके से बुरा नहीं है, लेकिन अति हर चीज़ की बुरी होती है। आप खुद देख लीजिए, जिस भी रिश्ते में आप बहुत ज़्यादा अटैच होते हैं वही रिश्ता आपके सबसे बड़े दुख का कारण बनता है। अब जैसे एक मदर है, वो अपने बच्चे से बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, होती है नेचुरली मदर का बहुत Attachment होता है, बड़ा लव, बड़ा प्यार, सब कुछ होता है अच्छी तरीके से। अब ज़रा सा भी बच्चे को कुछ हो जाता है तो मदर सबसे ज़्यादा पैनिक करती हैं डॉक्टर्स के पास। क्यों? क्योंकि उनका Attachment सबसे ज़्यादा फील करती हैं वो, इसलिए वो बहुत ज़्यादा पैनिक फील करते हैं। एक बार मैं अपने कोलीग डॉक्टर के पास उनके क्लिनिक में बैठी हुई थी, तो वहाँ पर एक बच्चा आया और उसको बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम बुखार हो रहा था। उसके साथ उसके मदर फादर दोनों आए। तो फादर ठीक ठीक तरीके से बता रहे थे, लेकिन जो मदर थी वो रो रो कर उसका बुरा हाल हो रहा था। बच्चे को बुखार, सर्दी जुकाम जैसी एक कंडीशन थी नॉर्मल, लेकिन बहुत ज़्यादा बुरा हाल, वो बहुत पैनिक कर रही थी, मतलब इवन कि डॉक्टर को बोलने भी नहीं दे रही थी, बाद में बीच बीच में काटना बात को। तो ये सब क्या है, ये ओवर Attachment की वजह से हो रहा था। क्योंकि जब भी आप ओवर अटैच्ड हो जाते हैं किसी भी चीज़ से, तो कोई भी अगर कुछ बदलाव आता है तो वहाँ पर आप अपनी सुध बुध समझ खोने लगते हैं और आप ओवर रिएक्ट करने लग जाते हैं।
वो आपको एक नॉर्मल इमोशन को भी, जैसे एक मदर को दुख हो रहा है कि बच्चे को इस तरह से तकलीफ़ हो रही है, बच्चा परेशान हो रहा है, बुखार से तड़प रहा है, तो वो जो दुख है जो सामान्य महसूस होना चाहिए वो ज़रूरत से ज़्यादा महसूस हो रहा था। तो उस टाइम पर बौखलाहट में बेसिकली आप जिस पर्सन से या जिस चीज़ से ज़्यादा अटैच्ड हैं तो उसके लिए वो इमोशन बहुत ज़्यादा फील करते हुए एक्चुअली कई बार आप जो उस सिचुएशन में बेस्ट किया जाना चाहिए सब कुछ ठीक करने के लिए, उसको करने की बजाय कुछ जाने अनजाने में और गलतियां कर बैठते हैं, जिससे और ज़्यादा दुख का कारण जो है ना आपको मतलब बढ़ते चले जाते हैं दुख के कारण, और आप बहुत ज़्यादा और ज़्यादा परेशान होते चले जाते हैं। तो जहाँ पर भी आप अटैच्ड हैं वहाँ पर तो किसी न किसी रूप में आपको दुख तकलीफ़ महसूस होगी ही। तो क्या करें, Attachment ना करें? ऐसा भी नहीं करना है। हर चीज़ में बैलेंसिंग बहुत ज़रूरी है, बैलेंस रखना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप समझिए कि किसी पर्सन से आपको Attachment है, हाँ ठीक है, Attachment है, अच्छी बात है। आप उस Attachment की वजह से आप उसे प्यार देंगे, केयर करेंगे, उसे अंडरस्टैंड करेंगे, है ना, उसके लिए एक्ट ऑफ काइंडनेस करेंगे, उसे फ्रीडम भी देंगे, आप उसे, उसके लिए कंपैशन की फीलिंग भी रखेंगे, आप उसके लिए बहुत सारे तमाम पॉजिटिव जेस्चर्स रखेंगे। लेकिन साथ ही साथ आप ये अंडरस्टैंडिंग भी, ये विजडम भी अपने माइंड में रखेंगे कि जिस भी पर्सन से आपको बहुत ज़्यादा Attachment है उसकी अपनी एक अलग पहचान है, उसकी अपनी अलग एक ज़िंदगी है। वो हमेशा वैसा नहीं रहने वाला है, वो कभी भी आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जाकर भी कुछ और भी अपनी ज़िंदगी में कर सकता है। उसकी सेहत में भी दिन प्रतिदिन कुछ ना कुछ बदलाव आ सकता है। उसके सपने, उसकी चॉइसेस, ज़रूरी नहीं है कि आपसे Attachment है तो आपके अनुसार जो है ना उसके सारे सपने या उसकी ज़िंदगी शेप लेगी, नहीं। जब भी हम किसी से अटैच होते हैं ना, ख़ास तौर से लोगों से, तो वहाँ पर एक्चुअली हम उन पर अपना पूरा अधिकार जमाना चाहते हैं। हम Attachment के अंदर एक छिपा हुआ जो अधिकार की हमारे अंदर एक चाहत होती है ना कि अभी मुझसे, मुझे इससे Attachment है तो बस इसको वही करना चाहिए जो मेरे मन भाए। ऐसे बहुत सारे केसेस मेरे पास आते हैं जिसमें Attachment की वजह से इस तरीके से, जैसे पेरेंट्स कहते हैं हम तो इसको इतना प्यार करते हैं, अब देखो ये तो हमारी सुनता ही नहीं है, ये चाह रहा है कि मैं उस लड़की से शादी कर लूँ, क्योंकि आपने वो प्यार और Attachment का मतलब क्या निकाला कि ये मेरे हिसाब से ही करेगा सब कुछ, क्योंकि मैंने इसे इतना प्यार Attachment दिया है। तो आपने प्यार और Attachment दिया, वो आपकी कदर करता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो अपनी ज़िंदगी के सारे फैसले बस आपको खुश करने के चक्कर में ही ले लेगा।
तो Attachment का लोग इतना वो करते हैं। अब जैसे इस तरीके भी केसेस आते हैं कि किसी के घर में उनके लव्ड वंस की डेथ हो जाती है और उन्हें बहुत Attachment होता है। जैसे एक लड़की कोविड में उसकी मदर एक्सपायर हो गई, उनको कोविड हो गया था, वो इतना ओवरली अटैच्ड थी उनसे, बेसिकली अटैच्ड क्या डिपेंडेंट थी उन पर, क्योंकि उसकी मदर उस Attachment की वजह से रोज़ाना, मतलब वो बच्ची ट्वेल्थ में भी आ गई थी तो उसकी पूरी यूनिफॉर्म खुद ही स्कूल से आकर तय करना, रोज़ाना उसको धुली हुई यूनिफॉर्म पहनाना, उसके बुक्स अरेंज करना, उसके बैग अरेंज करना, उसको मतलब पूरा एक Attachment के नाम पर डिपेंडेंट बना रखा था अपने ऊपर। उसका कोई फ्रेंड नहीं था, हर चीज़ उससे शेयर करना, रात को कोई प्रोजेक्ट भी बना लिए तो, तो चाहे बारह बजे या एक बजे उसके साथ बैठ बैठ कर वो सब करना। तो वो एक Attachment जो था वो ओवर था, उसमें एक डिपेंडेंसी आ गई थी। तो वो Attachment इतना गहरा था कि अब ऐसी अनहोनी हो गई कि वो अलगाव हुआ, लेकिन वो एक्सेप्टेंस ही नहीं आ रही थी। वो इतना ज़्यादा बच्ची डिप्रेशन में चली गई कि अब मदर चली गई तो मतलब ज़िंदगी ख़त्म हो गई, अब कुछ नहीं हो सकता। मतलब पूरी दुनिया का एक ही नाम था, मेरी मम्मी। मम्मी गई तो दुनिया ही मेरी ख़त्म हो गई। मतलब संभालने की जितना कोशिश करो लेकिन बस वो सुई एक बात पर अटक जाए। तो Attachment जब ज़रूरत से ज़्यादा होता है तो वहाँ पर आपके सर्वाइवल के लिए भी खतरा बन जाता है। लोग एक एक मेमोरी तक से अगर अटैच्ड हो जाते हैं तो दस दस बीस बीस साल उस मेमोरी को अपने अंदर ढोते हैं, क्योंकि जस्ट वो एक Attachment उनके ऊपर हावी होता है। तो हमें जब भी किसी से भी पर्सन से या किसी चीज़ से ज़रूरत से ज़्यादा Attachment होने लगे तो वहीं पर अपने आप को रिमाइंड कराइए कि ये जो रिश्ता है ये हमेशा बिल्कुल ऐसा नहीं रहेगा, ये बदलेगा, इसमें बदलाव आएगा या इसमें कुछ ना कुछ अलगाव आ सकता है, बिछड़ सकते हैं, सामान है तो टूट सकता है, पुराना हो सकता है, घिस सकता है, खो सकता है। तो वहाँ पर जब आप ये एक विजडम अपने अंदर रखेंगे तो जब भी कभी कोई ऐसी कंडीशन आएगी जहाँ पर किसी भी तरीके का कोई डिटैचमेंट किसी भी रूप में आएगा, तो आप पहले से ही जानते होंगे कि ये कभी ना कभी तो होगा, किसी ना किसी रूप में तो होगा। तो आप जितना सफ़र करते हैं अभी आप, उतना आपको सफरिंग नहीं होगी। आपको नॉर्मल एक ह्यूमन इमोशन है कि जब भी, भी कुछ अगर आपसे बिछड़ता है या किसी भी जिस भी चीज़ से आपको या जिस भी इंसान से आपको Attachment होता है, उसकी ज़िंदगी में कुछ भी इस तरीके का होता है जो उसके लिए सही नहीं है, तो आपको दुख होता है। नॉर्मल ह्यूमन इमोशन आप फील करेंगे, ज़रूरत से ज़्यादा फील नहीं करेंगे, क्योंकि Attachment आपको पैनिक कर देता है। किसी भी एग्जाम्पल से समझ लीजिए, एक और एग्जाम्पल देती हूँ। आप रोड पर जा रहे हैं, आपने देखा एक जगह भीड़ लग रही है, किसी का एक्सीडेंट हो गया, अभी आपको नहीं पता कि किसका एक्सीडेंट हुआ है, आप बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन जहां आपने देखा कि जिस पर्सन का एक्सीडेंट हुआ है वो आपका कोई पहचान वाला है, उससे किसी तरीके से आप अटैच हैं, आप देखिए तुरंत कैसे आपके इमोशन बदल जाएंगे। अगर वो थोड़ा जान पहचान वाला है, नॉर्मल टाइप का, कोई बहुत ज़्यादा अंदर फीलिंग्स नहीं है उसके लिए, तो आपको नॉर्मल टाइप का दुख होगा, आप कोशिश करेंगे कि किस तरीके से उसकी हेल्प कर सकते हैं। लेकिन वहीं पर अगर कोई बिल्कुल ही आपका करीबी प्रियजन होगा और जिससे आपसे पहले से एक Attachment की पहचान जुड़ी हुई हो गया, अब आप बौखला जाएंगे। अब ऐसी आपकी कंडीशन भी हो सकती है कि दो जने आप ही को संभालने वाले चाहिए हो सकते हैं Attachment की वजह से। तो Attachment बेसिकली दूसरे को भी कंट्रोल करना चाहता है और Attachment आपकी बुद्धि, सद्बुद्धि को भी छीन लेता है और बस इमोशंस आप पर हावी हो जाते हैं। लेकिन जो लोग इस चीज़ को, इस अंदर के सीक्रेट को जानते हैं कि Attachment एक परत है और उसके पीछे की जो दूसरी है वो क्या है, वो है डिटैचमेंट। अलगाव तो होना ही होता है, कुछ ना कुछ बदलाव तो होना ही होता है। तो वहाँ पर आप अपने आप को बेसिकली पहले से ही जीवन की कड़वी सच्चाई के लिए प्रिपेयर रखते हैं, तो वहाँ पर आपको किसी भी तरीके की साइकोलॉजिकल डैमेज नहीं होती है। आप नॉर्मल तरीके से कुछ दुख को या कभी चिंता को एक्सपीरियंस करते हैं और वक्त के साथ धीरे-धीरे आप अपने आप ही सामान्य हो जाते हैं, वो भी चंद दिनों के अंदर ही अंदर। लेकिन अगर ज़रूरत से ज़्यादा अटैच्ड होते हैं तो रियल डैमेज के बजाय जस्ट एक आपने ऐसा एज्यूम भी किया, आपको एक एंटिसिपेशन भी हो रहा है, तब भी आप उतना सफ़र करते हैं जितना रियल डैमेज के टाइम पर। बहुत सारे लोग अपने फैमिली मेम्बर्स को लेकर जिनसे बहुत अटैच्ड होते हैं, उनको कुछ हो ना जाए, अगर ऐसा कुछ हो गया तो उनकी सेफ्टी के लिए इतना ज़्यादा ओवर कंसर्न रखते हैं कि बहुत सारे उनके सुपरस्टिशियस बिलीफ्स को फॉलो करना और अलग-अलग तरीके के कुछ कंपल्सिव बिहेवियर करना तक लोगों में डेवलप हो जाता है जस्ट because of वो Attachment की वजह से, क्योंकि वो रियलिटी नहीं देख पा रहे होते हैं, क्योंकि ये एक इतना इंटेंस इमोशंस हैं आपके अंदर के कि ये आपकी एक्चुअली सद्बुद्धि यानी कि उसको बिल्कुल हर लेते हैं। सिर्फ और सिर्फ भावनाएं आपके ऊपर हावी हो जाती हैं। और जब जब भी किसी इंसान के ऊपर भावनाएं बहुत ज़्यादा हावी होती हैं और उसका जो विजडम है, जो उसकी तार्किक शक्ति है, जो उसकी वास्तविकता को देखने की शक्ति है, वो कहीं खो जाती है। तो बस अपनी भावनाओं के चक्कर में आप जो है ना अपना समय और अपनी सेहत को ख़राब करते रहते हैं और वास्तविकता तभी भी नहीं बदलनी होती है। तो याद रखिए, हर रिश्ते की भी एक उम्र होती है, हर सामान की भी एक उम्र होती है, अब रिश्ते की उम्र जैसे होता है ना, कई बार ब्रेकअप हो जाता है किसी का, अब बताइए ब्रेकअप हो गया तो अपनी जान दे दी। अब ब्रेकअप हो गया तो इसमें जान देने वाली कौन सी बात थी? स्वीकार करना था, ये एक वास्तविकता के रूप में आया, लेकिन Attachment इतना ज़्यादा वो था कि ऐसा लग रहा था कि बस वो पर्सन नहीं तो कुछ भी नहीं मेरी ज़िंदगी में। मतलब उस Attachment में अपने आप को ही खो दिया, अपने आप को ही देखना भूल गए कि आप भी कुछ है। किसी का कुछ और धोखा मिल गया किसी उसमें तो उसने चलो जान नहीं दी तो उसने एक विश्वास बनाकर बैठ गए। जस्ट उस ओवर Attachment की वजह से रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं कर पाए, क्योंकि तार्किक वास्तविक नज़रिए से देख नहीं पाते हैं, वो भावना अभी तक इतनी वो रहती है। बहुत सारे लोग हैं अपने एक्स को चेस करते रहते हैं, कभी कुछ सर्च करके कभी कुछ सर्च कर कर। तो Attachment जब ओवरली आपके ऊपर हावी होता है तो आपसे इस तरीके की हरकतें करवाता है जो आपको जीवन को सामान्य रूप से जीने नहीं देती हैं। जब हम शुरुआत में ही अपने आप को क्लैरिटी से पूरा भर लेते हैं तो हमारे अंदर एक कॉन्फिडेंस रहता है, हमारे अंदर एक बाय डिफ़ॉल्ट एक्सेप्टेंस रहती है कि जब भी कुछ अनएक्सपेक्टेड भी होगा लाइफ में तो हम रेडी हैं उसे फेस करने के लिए। नॉर्मल तरीके से दुख मनाएंगे, दुख मनाने में भी कोई दिक्कत नहीं, कभी-कभी रोने में भी कोई दिक्कत नहीं है। कभी-कभी रोना भी चाहिए, रोना भी कभी-कभी हेल्दी होता है। अगर आप हर वक्त ही खुश हैं, हर वक्त ही हंसे जा रहे हैं तो ये भी एक कहीं ना कहीं कुछ खतरे की निशानी है। कभी-कभी जो है ना आपको हल्का-फुल्का दुख होना, मन की उदासी होना, कभी रोना, ये भी सब सामान्य सी बातें हैं। तो हम इस सारी बात जो मैं आपको समझा रही हूँ उससे क्या समझ रहे हैं कि Attachment करते वक्त एक अंडरस्टैंडिंग ज़रूर रखिएगा। बस उस अंडरस्टैंडिंग के साथ आप Attachment रखिए, आपका जीवन बिल्कुल सुखी रहेगा। ना आप उस रिश्ते को कंट्रोल करेंगे Attachment के नाम पर, उसका जीना मुश्किल करेंगे, और ना ही अपने आप को बार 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 देखा हूँ मैंने तो इतना किया, मैंने तो उतना किया, मैं तो इतना प्यार किया, फिर भी क्या कमी रह गई है, फिर भी मुझे समझ नहीं रहे हैं। ना तो अपने मन में कलेश रखेंगे, ना दूसरे के जीवन में कलेश भरेंगे, और ना ही किसी सामान के खोने पर या नुकसान हो जाने पर जो है ना आप ज़रूरत से ज़्यादा दुख मनाएंगे, शोक मनाएंगे। बेसिकली आपके अंदर एक एक्सेप्टेंस बाय डिफ़ॉल्ट रहेगी और आप जीवन में निरंतर आगे बढ़ते रहेंगे, भले ही परिस्थितियाँ कोई भी हो, बदलाव किसी भी तरीके का आए। तो इस तरीके से आप अपने Attachment को कंट्रोल में रखिए और खुश रहिए। इस video में इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि बाकी वीडियोस की तरह भी आप इस video को ज़रूर शेयर करेंगे, क्योंकि लोग बड़ा ओवरली अटैच्ड हो जाते हैं और बड़े परेशान रहते हैं। तो आपका एक शेयर उनकी मदद कर सकता है। आप अपना खास ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट video में।